होली की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुबकामना है होली के दिन बहुत सारे प्रियोग के जाते हैं तोटके के जाते हैं धन प्रापती के लिए सत्रू मुक्ती के लिए और यहां तक कि ग्रहों की चाल जो आपके विपरी चल रही है उससे बचने के लिए भी तो आज हम आपको एक महा प्रियोग बताएंगे सबसे पहले तो आप ये जान ले कि वो पौधा कौन सा है इसको हम कहते हैं आग या मदार का पौधा आग के पौधे का पंचांग का प्रियोग किया जाता है उसके पत्ते, चड़, तना, पुस्प, तमाम चीजों का यहां तक कि उसके दूद का भी तो चलिए जानते हैं बिस्तार से देखे तंत्र क्रिया में कहा गया है कि अगर होली की रात में आपको पौधे चुना नहीं है होली के दिन 24 घंटे आपके पास समय है, आप कभी भी यह प्रियोग कर सकते हैं सिर्फ रात में नहीं करना है तो होली के दिन अगर आप नहीं कर पाते हैं तो रवी पुस्य योग में इस प्रियोग को कर लीजेगा सफेद मदार, जिसको हम आँख कहते हैं मदार कहते हैं इसकी जड़ लाकर अपने अगर पुरुस हैं तो दाहिने भुजा में और इस तरी हैं तो बाएं भुजा में अगर आप बांध लें तो हर तरह की बाधाओं से, परिसानियों से, गरहों की विप्रीचाल से सुरक्षा मिलती है और अगर बंद्या इस तरी इस जड़ को धागे के सहरे कमर में धारंग कर ले तो उसको भी संतान की प्राप्ति हो जाती है इतने गुन है इसमें तो होली की रात इस प्रियोग को आप कर सकते हैं तो हलाकि इसके बारे में हमने पहले भी आपको बताया है आप उन प्रियोग को भी कर सकते हैं आक या मदार इसकी दो जातिया है एक लाल और दूसरा सफेद हलाकि ये ब्रिच ज़्यादा उचा नहीं होता है जहार पतवार की तरह है और आक के जो पत्ते होते हैं हलाकि आक का प्रियोग ज़्यादा तर तांतरिक प्रियोग होता है हलाकि ये सात्विक है पुर्णतया लेकिन इसको तांतरिक प्रियोग की तरह ही देखा जाता है आक का जो दूद है हलाकि आपको हम पहले ही बता दे कि आक जो मदार है वो उसमें थोड़ा बिस का प्रभाव होता है इसलिए साथधानी से हातों को धोलीजेगा जब भी प्रियोग कीजेगा और इसका अगर आप आयरुवैदिक प्रियोग करना चाहते हैं तो बिना किसी वैदिकी सला के कोई भी प्रियोग मत कीजेगा समस्या है तो भी इसका वसी करन कर सकते हैं पूरी दरह से स्वात्तविक है इसमें किसी को आनी नहीं होगा और तीसरा अगर नौकरी वैपार में परिशानी है तो भी आप वसी करन कर सकते हैं देखें मदार के पत्ते से वसी करन करना बहुत आसान है समाने तो आप ये कह सकते हैं आग का पौधा आपको हर जगा मिल जाएगा लेकिन जो सफेद वाला आग का पौधा है जिसको मदार कहते हैं ये सबसे ज़्यादा इसका ही असर होता है जब आप किसी तरह का टोई टोटका परियोग करते हैं तो आप पहले ही देख लें कि वैसे तो रोट साइड मिल जाएगा आपको ये पेड तो पहले ही आप ढून के रखें कि ये पेड सफेद आग का कहां पे है फिर आपको ये परियोग करना है और जब भी आप परियोग करें तो पहले जाकर निमंतरन दे आएं आग के पहुदे को पास कैसे देंगे आप एक सुपाड़ी एक सिक्का और थोरा सा जल लग कर जाएं किसी बॉटल में भी ले जा सकते हैं और पेड के पास जल और पीद करें जड में और फिर यहां पर सुपाडी और जो सिक्का है उसको रख दें और उनसे बोले अपना परिचे दें आप कौन है आपकी पिता का नाम क्या है आप किस परियोजन से उनके पास आए हैं और फिर उनको परणाम करके आप घर आ जाएए और अगले दिन आप परियोग करें इस बात तरह के प्रियोग होते हैं पर हम आपको कोई बड़ा वाला तांत्रिक प्रियोग नहीं बताएंगे हम पहले ही क्लियर कर दें वो जो होता है मारन वाला वो सब नहीं बताएंगे सिंपल तरीके से आप सत्रों को सांथ करें आप प्रेमी प्रेमी का एक दूसरे के करीब आए बस यहीं बताएंगे तो चलिए हम जानते हैं एक बात जालने कि जिस घर में घर के बाहर बांटरिवाल के बाहर मदार का आग का पौधा होता है उस घर में कभी भी किसी की नजर दोस नहीं लगती नकात्मक सक्तियां प्रवेश नहीं करती अगर आपके घर के सामने मदार का पौधा है तो आप बड़े लगी है नहीं है तो लगा लीजिए तो चलिए हम प्रयोग सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम प्रयोग करेंगे आप के साथ तो सबसे पहले तो आप पहले से निमंतरन दे के रखे मदार के पेड़ को आख के पौधे को अब इसके बाद आप अ आपको या बड़े भी खिलेवे पुस्प हैं तो कोई बात नहीं बस ये कोशिस करना है कि पत्ते भी आपको लेकर आना है अब इसको लाकर आप पत्ते और पुस्प लगावा ही रहे तूटे उसको तोड़ना नहीं है अब लाकर हनमान जी के मंदिर में जाईए अब हनमान ज लब का भी नाम लिख सकते हैं यहां पर और जीवन साथी का भी नाम लिख सकते हैं जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसका नाम लिखिए हनवान जी के चर्णों के सिंदूर से अब इसके बाद मौली धागया के द्वारा दोनों आपके जो पत्ते हैं पुस्प को अंदर और पत्ते चारों तरफ से उसको कभर करके मौली धागया के सारे बांदे और जो लिखिएगा वो पत्ते पर लिखना है बसीकरन हो जाता है और यह प्रचंड बसीकरन है इसको करने के बाद आप कहीं मिल्टे में दबा दें पीछे मुण कर मत देखिएगा कभी भी खाली न मंतरन देना है पहले से इस बात का याद रखिएगा अब आपको यह प्रियोग देखिए जिसको जो सत्रू है उसी के उपर कीजिएगा आपको सफेद जो सफेद वाला आग का पौदा है वहाँ पर आप जाईए अब पत्ते तोड़िए पधे के और पत्ते से जो दूद न नाम लिखे और फिर इस पत्ते को वहीं पर जमीन के अंदर पेड के पासी कड़ा करके दबा दें और मिट्टी ढग दें सत्रू बस में हो जाएगा सत्रू सांत हो जाएगा और आप फिर परिसान नहीं होंगे वैसे यह परियोग एक ही बार में काम करता है संबब हो तो जै अपना असर दिखाएंगे जोतिस के अंदर यहां तक माना जाता है कि अगर आप मदार की जड को ताबीच च के अंदर रखकर यानि सफेद मदार की जड ताबीच के अंदर कर काले धागे मेंrate कर गले में या भाह में धारन करें तो आप पर कोई कितना बड़ा भीत तांतर प्रियोग किया होगा वो समाप्थ हो जाएगा तो अगर आपको भी लगता है आपके घर के आसपास किसी ने कुछ किया है तो यह प्रियोग कर सकते हैं और एक मेहना के बाद मिट्टी में दबाते हैं तो चलिए सबसे अंद में एक खास उपाए कई बार क्या होता है आपके आफिस में आपके वैपसाय स्थल पर लोग बहुत परिसान करते हैं कई भार घर में भी लोग परिसान करते हैं तो ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए आपके मदार के पत्ते से भी वसी करन होता है लोग परिसान नहीं करेंगे तो आपको मदार के पेड़ की जड़ किसी भी सन पत्ते हैं और जड़ है इसको ले आईए अब इनको पीस लीजिए अच्छे से और फिर किसी मदार के पत्ते को दो कर यानि कि जो जड़ है उसको पीस लिया अब मदार के पत्ते को दो लीजिए उसके उपर जड़ को थोड़ा सा घी के साथ रखिए अब इसका आप तिलक कर स जिसके भी सामने जाएंगे वह बस नहीं हो जाएगा आप चाहें तो मदार के पत्ते भी पीछ ले मदार का जडु मदार का पत्ता और थोड़ा सा घिमिक्स करके यह प्रचंड वसी करन आपके नौकरी रोजगार में भी आपको समस्या नहीं आएगी कोई भी आपके सामने ठीक नहीं पाएगा और ये वसीकरन तिलक है वैसे तो आप वसीकरन के लिए यहां पर आप चाहें तो लाजवन्ती के पौधे का जड़ भी डालकर पीसकर डालकर आप परियोग कर सकते है इससे भी वसीकरन होता है तो छोटे-छोटे परियोग है पर इसके असर आपको बहुत लंबे समय तक दिखेंगे अब देखें सफेद मदार की जड़ और पत्ते से जो वसीकरन होता है वो कभी खाली नहीं जाता तो अगर आप एक छोटा सा परियोग करें जैसे कि एक सफे को घर के बाहर कोने में दबा दें फिर ओम गंगन पते नमा का अपने घर में बैठ कर जब करें कम से कम इस जब को आप लगातार करें रोज करें कम सकम पांच बार करके और जो भी आप जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसके बारे में गनेजी से प्रातना करें और जब आ आपको सफेद आक का जड़ लाना है और एक पत्ता लाना है और उसको घर के बाहर किसी भी कोने में दबा देना इस बात का ध्यान रखिएगा ये प्रियोग जब करें तो आप पुर्ण तया बस भक्ति भाव में रहें गनेज जी के सरण में रहें प्रियोग असर करेंगा हम तो उमीद है आपको वीडियो पसंद आ रही होगी प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अपनों से सेर कीजिए अगर किसी एक का भी भला होता है तो हमें बहुत खुशी होगी हम आपसे फिर मिलेंगे बहुत सारी टॉपिक नेने